आप लोग जिसके लिए अभी तक तैयारी कर रहे थे उस तैयारी को अंतिम परिणाम देने के लिए आपके पास जो है आपकी डेट शीट आ गई है। अर्थात जिस परीक्षा की तैयारी आप लोग लगातार नियमित और निरंतर तरीके से कर रहे थे, मैं बात कर रहा हूं उत्तर प्रदेश में डीएलएड या बीटीसी करने वाले 2021 बैच में प्रवेश लेने वाले समस्त प्रशिक्षुओं की, जो लगातार यह पूछ रहे थे कि भैया एग्ज़ाम कब से होगा, तो मैंने काफ़ी लोगों को रिप्लाई भी दिया था कि आपका एग्ज़ाम जो है 10 मई के इर्द गिर्द स्टार्ट होने वाला है। तो आज फाइनली आपकी डेट शीट आ चुकी है और 9 मई से 11 मई के बीच तीन दिन में ही आपके आठ के आठों पेपर संपादित कराए जाएंगे। अधिकांशतः पहले भी ऐसा ही होता आया है कि जितने भी आपके पेपर होते हैं दो से तीन दिन में कवर करा लिए जाते हैं, बीच में आपको मौका नहीं दिया जाता है। तो डेट शीट के बारे में, इन्फॉर्मेशन के बारे में मैंने पूरा पूरा का पूरा एक पाँच मिनट का वीडियो इन्फॉर्मेशन के रूप में मैंने आपके सामने दिया। आज जो मैंने मैं मनोविज्ञान का वीडियो दे रहा था उस वीडियो को मैं स्किप कर रहा हूँ। आज के वीडियो में आप लोगों के विशेष मांग पर UP Deled तैयारी करने के रामबाण फार्मूले पर बात करूंगा और मैं आपसे यही कहूंगा, आप हमारा वीडियो देखें, यह कोई आवश्यक नहीं है, आपको पढ़ाई करना ज़्यादा आवश्यक है, कोई मजबूरी नहीं है, आप हमारा ही वीडियो देखें। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आज की डेट में आपके लिए सेल्फ स्टडी, ठीक है। तो चलिए बेसिकली पूरी की पूरी चर्चा इस वीडियो में करेंगे। यह वीडियो तो आपको पूरा ज़रूर देखना चाहिए अगर आप अपने जीवन में कुछ करना चाहते हैं, और जीवन के जीवन में कुछ करने से बेहतर पहले यही आता है कि आपको डीएलएड का एग्ज़ाम बहुत बेहतर तरीके से करना है, क्योंकि यह आपके लिए पहला अनुभव होगा डीएलएड के क्षेत्र में और पहला प्रथम सेमेस्टर है। और इसमें जो है आप सभी लोग बहुत ज़्यादा, कुछ लोग ओवर कॉन्फिडेंस में होंगे, कुछ लोग हतोत्साहित कैटेगरी में होंगे, कुछ लोग जो एवरेज वाले हैं वही बच्चे जो है ज़्यादा आगे जाते हैं, जिनका ओवर कॉन्फिडेंस भी नहीं होता है, बहुत ज़्यादा कमज़ोर भी नहीं होते हैं। कुछ जो ओवर कॉन्फिडेंस होते हैं वह भी धराशायी होते हैं, जो एकदम से ख़त्म टाइप के हैं वो तो ख़त्म हैं ही। तो आपको अपने आप को एवरेज कैटेगरी में लेकर के चलना है। आपको पेपर देखने के बाद ये लगेगा कि यार बहुत आसान चीज़ें होती हैं और कुछ भी ज़्यादा कठिन नहीं होता है, ठीक है। तो आइए चलिए आज के वीडियो पे रामबाण फार्मूले की बात करते हैं। आपको किस तरीके से पढ़ाई करना है, सीरीज बुक या ऑनलाइन स्टडी क्या है महत्वपूर्ण आपके लिए, और टारगेट कैसे करना है आठ के आठों पेपर के लिए, क्योंकि आपके पास जो है मात्र मान के चलिएगा पैंतीस दिन, पैंतीस दिन आपके पास है। वैसे तो है उनतालीस चालीस दिन, लेकिन मान के चलिएगा आपके पास महज पैंतीस दिन है, क्योंकि चार पाँच दिन आपका ऐसा भी हो सकता है किसी कारणवश आपका तबीयत ख़राब हो जाए या कोई आकस्मिक ऐसी काम आ जाए जिससे आप जो है पढ़ाई स्किप करनी पड़े, तो पैंतीस दिन आपके पास है, ठीक है। तो आपको इसी पैंतीस दिन में अभी तक अगर आपने नहीं पढ़ाई शुरू किया था तो आप बहुत पीछे हैं, वास्तव में पीछे हैं। जो बच्चा लगातार पढ़ाई कर रहा था वो आगे है और आगे रहेगा, हमेशा आगे रहेगा, वही बच्चा आगे रहेगा। तो पैंतीस दिन मान के चलिएगा आपके पास है, और इस पैंतीस दिन में इस आठ के आठों सब्जेक्ट को जो है टारगेट करना है।
आपको मैं अगर कुछ बच्चों को तो यह भी जानकारी नहीं होगी कौन कौन से आठ पेपर हैं। ध्यान रखिएगा, बाल विकास है, शिक्षण अधिगम का सिद्धांत है, सामाजिक विज्ञान है। ये जो तीन पेपर होते हैं, ये तीनों पेपर जो है पचास पचास नंबर के होंगे। कितने नंबर के होंगे? पचास पचास नंबर के होंगे। ठीक है, पचास पचास नंबर के आपके पेपर होंगे और इस पचास पचास नंबर वाला जो पेपर होगा उसका टाइमिंग होगा दो घंटा। कितना होगा? दो घंटा। अब आठ के आठ मॉडल पेपर मैंने आपको दिया है, आप प्लेलिस्ट में जा करके UP Dled के आठ के आठों मॉडल पेपर देख सकते हैं कि पेपर आपको किस तरीके से देखने को मिलेगा। उस मॉडल पेपर कराने का यह उद्देश्य नहीं था कि इसी में से पेपर आएंगे, ऐसा तो कभी हम करा ही नहीं पाएंगे और आगामी समय में भी मैं कभी यह दावा नहीं करूंगा कि इतना आप पढ़ेंगे तो निश्चित रूप से इसी में से आएगा। आपको पढ़ाई अपने ऊपर गट्स हो लेकर के करना चाहिए, ना कि किसी के सहारे बैसाखी बनाना चाहिए। मतलब कि अपने ऊपर आप विश्वास करिएगा, ठीक है। जो चीज़ें मैंने दिया है उस पर आप विश्वास कर सकते हैं, करिएगा, ये कोई ज़रूरी नहीं है। तो देखिएगा, बाल विकास, शिक्षण अधिगम का सिद्धांत और सामाजिक विज्ञान का पेपर जो है पचास पचास अंक का होगा और दो घंटे का होगा। और जो ये पांच पेपर आपके बच रहे हैं, संस्कृत, कंप्यूटर, विज्ञान, गणित और हिंदी, ये सभी जो है पच्चीस नंबर के पेपर होंगे और एक घंटे का पेपर होगा, ठीक है। कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि भैया मात्र तीन दिन में पेपर होंगे तो किस कैटेगरी से होंगे, तो आप लोग अपनी सीरीज में देखिएगा, फर्स्ट पेपर, द्वितीय प्रश्न पत्र, तृतीय प्रश्न पत्र इस तरीके से दिया गया है। अभी कुछ दिन बाद आपकी डेट शीट भी आ जाए, डेट शीट कह रहे हैं आपका यह भी आ जाएगा कौन मतलब किस किस दिन कौन सा पेपर होगा। तो हमारे ख्याल से तीन तीन दो इस तरीके से पेपर होता है, ठीक है। तीन तीन दो अर्थात तीन पेपर पहले दिन, दूसरा तीसरा, पहला दूसरा तीसरा पेपर पहले दिन, चौथा पांचवा छठा पेपर दूसरे दिन, सातवां आठवां पेपर दूसरे दिन। इसमें थोड़ा सा बदलाव भी कर सकते हैं, तीन दो तीन कर सकते हैं, दो तीन तीन कर सकते हैं, ऐसा हो सकता है, ठीक है। तो मात्र तीन दिन में पेपर होंगे, यही क्राइटेरिया आपका होने वाला है। तो एक दिन में अगर आ, कुछ बच्चे कह रहे थे कि भैया दो दो घंटे का पेपर तीन तीन के तीनों दिन पड़ जाएगा, आप देख लीजिएगा। अगर बाल विकास, शिक्षण अधिगम का सिद्धांत और सामाजिक विज्ञान फर्स्ट सेकंड थर्ड पेपर होंगे तो एक ही दिन पड़ जाएंगे, लेकिन हमें नहीं लगता है कि फर्स्ट सेकंड थर्ड होंगे। आप देखिएगा, क्योंकि मैं जो है अभी इसके बारे में पूरे पूरे के पूरा सर्च करके नहीं आया हूँ। आप देख सकते हैं कि क्राइटेरिया यही होगा कि आपके सीरीज में लिखा गया होगा, आपके पेपर में भी लिखा होगा, प्रथम प्रश्न पत्र, द्वितीय प्रश्न पत्र, तृतीय प्रश्न पत्र, ऐसे ही आपका पेपर होगा, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं कि आपको जो है एक घंटे वाले पेपर को कैसे टारगेट करना है, दो घंटे वाले पेपर को कैसे। आप आ, पास मार्किंग तो जानते ही होंगे, पचास नंबर में आपको पच्चीस नंबर पाना है पास मार्किंग, और यहाँ जो है पच्चीस नंबर में बारह नंबर पाना है पास मार्किंग। उत्तीर्णांक इसे कहते हैं, कम से कम इतना ही आपको पाना है, इससे अधिक पाएंगे तो आप बहुत बेहतर स्थिति में होंगे, क्योंकि मेहनत करना है आपको, कुल मिला करके बस यही मैं बताना चाहता हूँ, आपको मेहनत करनी है, ठीक है। देखिएगा आपको टारगेट कैसे करना है, सबसे बड़ी बात टारगेट आपको कैसे करना है। देखिएगा आपको टारगेट करने का सबसे बड़ा तरीका मैं बताता हूँ। आपका टारगेट वन डे टारगेट के तौर पे होना चाहिए, वन डे टारगेट, ठीक है। आप यह अपने अनुसार निर्णय ले सकते हैं कि आपको एक दिन में क्या-क्या पढ़ना है, लेकिन मैं आपको बता दूं फर्स्ट दस दिन, प्रथम के दस दिन आपको जो है, प्रथम के दस दिन जो मेरा अनुभव कहता है, पहले दस दिन आप जो है बाल विकास और शिक्षण अधिगम के सिद्धांत, ठीक है, इन दोनों सब्जेक्ट पर दे सकते हैं प्रथम के दस दिन। आप उसके साथ साथ सामाजिक विज्ञान पर भी दे सकते हैं। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो पूरे के पूरे सब्जेक्ट को एक दिन में कवर कर लेते हैं, वो उनके लिए बहुत अच्छी बात है, वो कवर कर सकते हैं। लेकिन हमारा मानना है कि अगर आप पढ़ाई करते हैं तो ये जो पचास नंबर वाले पेपर हैं पहले इन्हें आप मुट्ठी में ले लीजिए अपने, है ना, क्योंकि बैक तो संस्कृत कंप्यूटर विज्ञान में भी लगता है, ऐसा नहीं कि यहाँ बैक लगता है, यहाँ बहुत कम लोगों का बैक लगता है, ठीक है, यहाँ कम लोगों का बैक लगता है, बैक इसी में लगता है पच्चीस नंबर वाले पेपर में। लेकिन आपको ये चीज़ें इतनी अच्छी तैयार कर लेनी है, आपको परसेंटेज भी तो बढ़ाना है, ऐसा तो है नहीं कि पच्चीस नंबर केवल पाना है, परसेंटेज भी बढ़ाना है तो नंबर यहाँ पे ज़्यादा गेन होते हैं। मेरा कहने का मतलब यह है कि जहाँ पे फैक्चुअल, जैसे पच्चीस नंबर वाले पेपर में फैक्चुअल ज़्यादा होता है, मतलब कि आपको बहुत ज़्यादा लिखने का नहीं मिलता है, कम से कम लिखना पड़ता है, तो वहाँ पे जो है नंबर कटने की संभावना ज़्यादा होती है। यहाँ पे आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा लिख लेंगे ना, उतना आपको फ़ायदा हो जाएगा। तो पचास नंबर वाले पेपर को आप दस दिन में टारगेट कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है, आप किस तरीके से निर्णय लेते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं, यह निर्णय तो आपको लेना ही चाहिए कि आपको वन डे टारगेट करना चाहिए। वन डे टारगेट मतलब आपके पास जैसे एक दिन में आपने हिंदी का जो है सिलेबस उठाया, हिंदी, आपने हिंदी के सीरीज को देखा, पूरे के पूरे सीरीज को आपको घोल के पीना नहीं है, है ना। मैं अब आपको बता दूं कैसे करना है। जैसे हिंदी का देखा आपने, हिंदी का ऊपर सबसे आगे सिलेबस दिया रहता है, उस सिलेबस को आप देखिए, ठीक है, सिलेबस को देखिए। सिलेबस को देखने के बाद उसी सिलेबस के आधार पर आपको पढ़ाई करनी है। सबसे पहले सिलेबस को देखना है, सिलेबस के आधार पर पढ़ाई करनी है। मुझे लगता है कि आप हिंदी जो है बहुत ही बेहतर कर सकते हैं, दो तीन दिन के अंदर हिंदी इतनी बेहतर कर सकते हैं कि पूरा का पूरा हिंदी आप पच्चीस में से बीस प्लस नंबर तीन दिन में पा सकते हैं। गणित की बात करें, गणित देखिए मैं आपको बता दूं कि किसी भी तरीके से आप करिएगा, लेकिन वन डे टारगेट आपको लेना है। आपको सुबह उठते ही आपको यह टारगेट लेना है। आज आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हैं, मैं नहीं कहूँगा कि आप प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी छोड़ दीजिए, केवल D L Ed D L Ed ही करिए, नहीं, आप अपनी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करिए। लेकिन मैं इतना बताऊंगा कि वन डे टारगेट के हिसाब से आपको अब तीन से चार घंटे देना चाहिए, ठीक है, तीन से चार घंटे आपको जो है इस स्टडी पर देना चाहिए, डीएलएड की स्टडी पर, क्योंकि आपने भरोसा जता, भरोसा दिखाया है अपने माता-पिता के विश्वासों पर कि आप कुछ करना चाहते हैं, और अगर आप यहाँ फेल हो जाएंगे तो समझ लीजिए आपकी कितनी बड़ी समस्या आपके सामने आने वाली है। बैक लगेगा तो आप बहुत ही ज़्यादा पीछे चले जाओगे। हमारी बातें शायद आपके दिल में जा रही होंगी। तो अगर आप बैक गए तो समझ लीजिए, चाहे आप इलाहाबाद में रह करके पढ़ाई करते हो, चाहे आप बनारस, चाहे लंदन रह के पढ़ाई करते हो, आपकी कोई अहमियत आपके माता पिता के नज़रों में भी नहीं रहेगी, आप बहुत नीचे चले जाएंगे। तो तीन से चार घंटे वन डे टारगेट लेकर के आपको पढ़ाई करनी है, ईमानदारी से करिएगा। कुछ बच्चे, मैं आपको बता दूं कि इसमें जो है सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है, यहाँ पे कुछ लोग कहते हैं कि नंबर बहुत कम मिलता है। नंबर कम मिलने का कारण यही है कि आप लोग जो जो बच्चे लिखते हैं ना, लिखते बहुत ज़्यादा हैं, काम की बातें नहीं लिखते हैं, वो बोर्ड परीक्षा की तरह लिखते हैं। और इस पीएनपी में जो है, पीएनपी में जो है, जो परीक्षा नियामक प्राधिकारी की तरफ से पेपर कराया जाता है डीएलएड का, इसमें जो है आपको यूपी बोर्ड की तरह नहीं लिखना पड़ता है कि पूछा किसी और का निबंध, अंग्रेजी में आप निबंध लिखते थे ना, निबंध में दो लाइन ऊपर का सही लिखते थे, उसके बाद जो कॉन्टेक्स्ट एक्सप्लेनेशन वाला दिया रहता तो वह लिख देते थे, आपको वहाँ नंबर मिल जाता था। लेकिन यहाँ पे वो नंबर नहीं मिलने वाला है। यहाँ पे आप वही चीज़ें लिखेंगे जो सही हैं, जो लिखने योग्य हैं, तभी आपको नंबर मिलता है। इसी वजह से यहाँ पे बच्चे फेल होते हैं, क्योंकि कोई अनुभव नहीं होता है ग्रेजुएशन में, जिस तरीके से इधर उधर लिख करके नकल पकल मार करके आते थे वैसे यहाँ लिख देते हैं। तो आपको वही चीज़ें लिखनी है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो प्रश्न के लिए इंपॉर्टेंट हो, ठीक है। तो आप वन डे टारगेट लेकर के तीन से चार घंटा जो है मेहनत कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, जैसे कि कुछ लोग बच्चे कह रहे थे सर मेरी संस्कृत बहुत ज़्यादा वीक है, तो मैंने संस्कृत के सात आठ वीडियो मैंने बनाए हैं, आप उसका सहारा ले सकते हैं, लीजिएगा या कोई आवश्यक नहीं। मैं फिर से कह रहा हूँ, ऑनलाइन स्टडी पर ज़्यादा फोकस अब आपको नहीं करना है। फिर से मैं कह रहा हूँ, ऑनलाइन स्टडी पर अब आपको ज़्यादा फोकस नहीं करना है। अच्छा, सबसे पहली बात मैं बता देता हूँ कि आ, सीरीज बुक या ऑनलाइन स्टडी, इसमें से आपको अब सबसे ज़्यादा मेहनत जो है सीरीज पर करनी है। किस पर? सीरीज पर। कुछ बच्चे कहेंगे हम राजन पढ़ें या पवन पढ़ें, अगर आपके पास आपके पास गट्स है तो आप दोनों पढ़ लीजिए, है ना। अगर आप प्रथम वरीयता के तौर पे बात करेंगे तो मैं कहूँगा राजन पढ़िए। अगर आपके पास हिम्मत है, पढ़ाई करने का जुनून है, तो आप दोनों कर लीजिए। अब बुक पढ़ने और ऑनलाइन स्टडी का समय नहीं है, और ऑनलाइन स्टडी में अगर आपने आज तक अपना समय बर्बाद किया है तो आप बहुत पीछे हैं। आपने उन चीज़ों को छोड़ा है जो आपके लिए इम्पॉर्टेंट था, जो आप खुद से पढ़ करके अपने कॉन्सेप्ट को मजबूत कर सकते थे, आपने उसे छोड़ा है, आपने क्रीम को छोड़ा, आपने अपने समय को, बहुमूल्य समय को यूट्यूब पे अंगुलियां घिस करके ख़राब किया है। ये चीज़ें आपको आगे समझ में आएंगी, मैंने लगातार क्या कहा। तो आप इसका सीरीज का ही अब ज़्यादा से ज़्यादा सहारा लीजिएगा, जो भी सीरीज आपके पास अवेलेबल हो। मैं नहीं कहूँगा कि आपको यही करना है। हाँ, अगर आप चाहें तो Nishant ज्ञान के वीडियोज़ का सहारा ले सकते हैं, क्योंकि मैं जो वीडियोज़ आपको दिया हूँ वो वीडियो ऐसे हैं कि जैसे कि पीडीएफ पे हाथ रगड़ करके मैं नहीं पढ़ाना विश्वास करता हूँ कि पीडीएफ पे हाथ रगड़ दिया जाए।
मैं पढ़ाना विश्वास करता हूँ लेक्चर के साथ और पूरे कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के साथ साथ, और उसके साथ ही साथ मैंने बताया था कि आपको बुक ज़रूर पढ़नी है। जैसे मैंने संस्कृत के सात वीडियो आपको दिया है, आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद मैंने गणित पर जो है पंद्रह से सोलह वीडियो दिया है, आप देख सकते हैं। उसके बाद हिंदी की बात करें तो मित्रों यूपी टेट सी टेट के नाम से हिंदी की प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसमें जो है जब बहुत ज़्यादा वीडियो होंगे, लेकिन आपको जो आपके सिलेबस में है शुरुआत के सात से दस वीडियो, शुरुआत के सात से दस वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप उसे देख सकते हैं, ठीक है। तो संस्कृत के लिए, गणित के लिए और हिंदी के लिए आप देख सकते हैं। उसके बाद बाल विकास की बात करें मित्रों तो बाल विकास के दो दो प्लेलिस्ट हमारी बनाई बनाई गई हैं। एक यूपी टेट सी टेट स्पेशल है और एक जो है पीडी पाठक की मैंने बुक पढ़ा रहा था, मैं बुक पढ़ा रहा था। तो आप इन दोनों में से जो आपके सिलेबस में हो उस वीडियोज को आप देख सकते हैं, ठीक है। तो बाल विकास भी मैंने बेहतर कराया है। उसके बाद कुछ बच्चे कह रहे थे सामाजिक विज्ञान कहाँ से पढ़ें और शिक्षण अधिगम का सिद्धांत कहाँ से पढ़ें, कंप्यूटर और विज्ञान, ये तीन, जैसे कि चार सब्जेक्ट सामाजिक विज्ञान जीएस के कुछ वीडियो मैंने दिया है, लेकिन आपको वो वीडियो जो नहीं देखनी है। मैं नहीं कहूँगा कि आप यार वह भी यूपी पेट के लिए मैंने ग्यारह बारह वीडियो बनाया है वह भी आप देख लो, काहे कहूँ, क्योंकि आपका समय बर्बाद होगा, आपको नहीं करने हैं। आप जो वीडियो मैं बता रहा हूँ उस वीडियो को आप कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए देखिएगा। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप केवल और केवल आप मन लगा करके पढ़ाई पर फोकस करिएगा, ठीक है। तो ज़्यादा बातचीत हो गई और ज़्यादा बातचीत के दरमियान निष्कर्ष केवल यही निकलता है। निष्कर्ष क्या निकलता है, तैयारी का रामबाण फार्मूला क्या है? तैयारी का रामबाण फार्मूला फिर से मैं आपको बता दूं, यही है, ठीक है। सेल्फ स्टडी और डेली, ठीक है, डेली तीन से चार घंटे, और सबसे ज़्यादा जो, जो, जो ठीक ठाक है पढ़ने में वह भी, जो भी कमज़ोर है पढ़ने में वह भी, उनके लिए भी हैंड राइटिंग, ठीक है। आप फोकस करिएगा जितनी चीज़ें आप पढ़ रहे हैं। अगर आप दिन में दो तीन तीन घंटे आप पढ़ते हैं तो आप आखिरी के एक घंटे चार छः दस क्वेश्चन के लिए आप हैंड राइटिंग ज़रूर करिएगा। हैंड राइटिंग आपको ज़रूर करनी है। जैसे कि आप गणित को लगा रहे हैं तो गणित के किसी भी स्टेप को आप एलिमिनेट मत करिएगा, अर्थात प्रतियोगी परीक्षाओं की तरह मसा पूछा गया है डायरेक्ट, जैसे पंद्रह और तीस, पंद्रह तीस, पंद्रह तीस बीस का मसा पूछा गया है, है ना, ऐसे ही सवाल आएंगे बीटीसी में। तो आप पंद्रह तीस बीस का मसा जो है पाँच आएगा, कितना आएगा, पाँच आएगा, आपको पता है। आप इसी तरीके डायरेक्ट लिख देंगे पाँच, तो आपको मिलेगा जीरो नंबर।
आपको अगर अति लघुत्तरीय में दिया गया है, आपने इसे लिख दिया है तो आपको मिलेगा जीरो नंबर, क्योंकि वहाँ पे आपकी योग्यता नहीं देखी जा रही है। वहाँ पे आपको देखा जा रहा है कि आप किस तरीके से डिस्क्राइब कर रहे हैं, आप एक प्रशिक्षु के तौर पे हैं, आप प्रशिक्षण वो ले रहे हैं कि हम कैसे बच्चों को पढ़ाएंगे। तो आपको नंबर तभी मिलेगा कि आप इतने सहज तरीके से अपने उत्तर को वहाँ पे रखिए जिससे कोई भी व्यक्ति उसे पढ़े तो वह समझ जाए और बहुत बेहतर तरीके से समझ आए। किसी व्यक्ति को समझना, समझाने के उद्देश्य से नहीं, आप ऐसा, ऐसा उद्देश्य बना करके पेपर में लिखिएगा कि हमें बच्चे को समझाना है, तब आपको पूरे के पूरे नंबर मिलते हैं। नहीं तो आप प्रतियोगी परीक्षार्थियों की तरह अगर आप इस तरीके से करेंगे तो आपको शून्य नंबर दिया जाता है और ऐसे ही बच्चे फेल होते हैं। फिर बाद में कहते हैं बैक बहुत ज़्यादा लगता है, बैक इसी वजह से लगता है क्योंकि वो जो है गणित में अपना रॉकेट साइंस लगा देते हैं। विज्ञान में भी यही करते हैं, हिंदी में भी यही करते हैं। आपको हैंड राइटिंग ऐसे ही करनी है जैसे कि आपके सामने छोटा सा बच्चा बैठा हुआ है, आप उसे समझा रहे हैं, ठीक है। तो आप इस तरीके से आपको हैंड राइटिंग करनी है और ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार घंटे मेहनत करनी है। फिर से कहूँगा, लगातार प्रयास करिए, ऑनलाइन स्टडी से अब बचिए, है ना। हमारी तरफ से क्या जाएगा, हमारी तरफ से वीडियोज जाते रहेंगे। कभी आ, आ, जैसे कि मैं यूपी टेट का वीडियोज दे रहा हूं तो कभी कभार उसका भी, क्योंकि मैं वीडियोज दे रहा हूं ऐसा नहीं है कि उस पर व्यूज़ आते हैं कि नहीं आते, मुझसे उससे मतलब नहीं होता है। वो लगातार वीडियोज की संख्या जो है आपके प्लेलिस्ट में ऐड हो रही है। आज नहीं तो कल आपके लिए वह वीडियो इंपॉर्टेंट होगी। और मैं कल दावे के साथ कहूँगा, सीना ठोक करके कहूँगा, मैंने आपको उस समय पढ़ाया जब मात्र पाँच सौ व्यूज़ उस पर आते थे, और मुझे पता है आने वाले समय पर उस पर एक लाख से ज़्यादा व्यूज़ हर एक वीडियो पर रहेंगे, क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट वो है ही, ठीक है। इस वजह से मैं आपको जोर नहीं देता हूँ, वो चीज़ें आपको देखनी ही है। आपको लगे कि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो तो आप उसे देख सकते हैं। हमारी तरफ से वीडियो जाते रहेंगे, ठीक है। डीएलएड स्पेशल के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, डीएलएड स्पेशल के लिए जो भी वीडियोज मैं दे सकता हूँ देने का प्रयास करूँगा, लेकिन वह वीडियो आप देखें यह आपकी कोई मजबूरी नहीं है। जैसे कि मैं हिंदी का कोई प्रैक्टिस सेट आपके सामने डिस्कस कर रहा हूं तो आप उस प्रैक्टिस सेट को देखें, यह आपकी मजबूरी नहीं है। आपके अगर आपकी हिंदी बहुत ही बेहतरीन है तो आपको हमारी प्रैक्टिस सेट देखने की कोई आवश्यकता नहीं है। मैं अगर आपके सामने गणित डिस्कस कर रहा हूँ, मासा लासा निकलवा रहा हूँ, आपको आता है मासा लासा, आप बेहतर कर रहे हैं गणित में, तो आपको गणित के मेरे वीडियोज को देखने की ज़रूरत नहीं है। आप बाल विकास और शिक्षण अधिगम पर मेहनत करिए, आप इस इन चीज़ों को देखिए क्योंकि यह आपके लिए नया है। अगर मैं जो है संस्कृत के वीडियोज को देख दिया दे रहा हूं आपको, तो आप संस्कृत के वीडियोज को, अगर आपको संस्कृत आती है तो देखना कोई ज़रूरी नहीं है, आप दूसरे चीज़ों पर मेहनत करिए। हमारी तरफ से तो वीडियो जाते रहेंगे क्योंकि हम काम करते हैं उन बच्चों के लिए भी काम करते हैं जो बच्चे बहुत ही आ, मतलब कि नीचे से उठते हैं ना, मतलब बहुत ठीक ठाक कैटेगरी के नहीं होते हैं, उनके लिए भी हम काम करते हैं। और दूसरी काम, दूसरा काम, मैं एक यूट्यूबर हूँ, यूट्यूब की एल्गोरिथम को जानता हूँ, लेकिन फिर भी आपके सामने सच्चाई को अवगत कर देता हूँ, क्योंकि यू यूट्यूब यूट्यूब पे कोई सत्य बोलता ही नहीं है और मैं सत्य बोलने के लिए ही पहचाना जाता हूँ। जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ ये चीज़ें शायद ही कोई बताए कि ऑनलाइन स्टडी नहीं करनी। हमारे वीडियोज को अगर आपको लगता है, शुरुआत में आपको लगा होगा कि यह जो है फर्जी का बहस कर रहे हैं, तो आप वीडियो को स्किप करके जा सकते हैं। मैं यही नहीं कहूँगा पूरा का पूरा वीडियो आपको देखना है। मैं शुरू से कहता हूँ, अगर आपको लगता है कि मैं आपके लिए बेहतर कर रहा हूँ, आपके लिए पढ़ा रहा हूँ और आपके लिए बेहतर किया आज तक, तो वीडियो देखिए, नहीं तो स्किप करिए, जाइए। यूट्यूब पर इतने ज़्यादा चैनल हैं कि आप किसी को भी फॉलो कर सकते हो, जो आपके लिए आइडियल हो आप देख सकते हो, है ना। तो फिर से कहूँगा, रामबाण फार्मूला यही है कि इस सेल्फ स्टडी के साथ साथ तीन चार घंटे आपको डेली अध्ययन करना है। उसके बाद हैंड राइटिंग आपको ज़रूर करनी है। गणित या कोई किसी भी सब्जेक्ट में किसी भी स्टेप को एलिमिनेट करके नहीं चलना है, अर्थात उसे छोड़ करके नहीं चलना है। हर एक चीज़ को अच्छे से डिस्क्राइब करते हुए लिखना है और, और इन चीज़ों में जो है ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करिएगा, पचास अंक वाले पेपर में आप बेहतर कर पाए, क्योंकि नंबर गेनिंग वहीं से होता है। और ये टारगेट वन डे टारगेट लेकर के चलिएगा। वन डे टारगेट में आप किसी भी सब्जेक्ट को ले सकते हैं, चाहे वो गणित को लीजिए चाहे हिंदी को लीजिए। एक दिन में पूरे पेपर को नहीं करना है, ये नहीं कह रहा हूँ एक दिन में हिंदी पूरा कर लीजिए, नहीं, ऐसा नहीं है। आप दो एक सब्जेक्ट को लेकर के उन्हें वन डे टारगेट बनाइए कि आज की डेट में हमें हिंदी के इतने सिलेबस को, गणित के इतने सिलेबस को कवर कर लेना है। पूरी तरीके से रणनीतिक तैयारी करिए, क्योंकि यह अगर आप किसी भी तैयारी, चाहे वो प्रतियोगी परीक्षा हो, चाहे वो यूपी बोर्ड की परीक्षा हो, चाहे वो किसी भी चीज़ की तैयारी हो, अगर आप उसे एक युद्ध की रणनीति के तौर पे, यौद्धिक तैयारी के रूप में आप अगर उसे लेते हैं, तो निश्चित रूप से सफलता आपकी होती है। यह पहला अनुभव आपका रहेगा। तो आप जब पेपर देंगे, पेपर देने के बाद हमसे बात करेंगे तो अब आपको लगेगा कि मैंने आपको किस तरीके से गाइड किया और आपको क्या करना बेहतर रहा। जो बच्चे आज तक ऑनलाइन स्टडी पर अपना समय देते रहे हैं उनसे पूछिएगा, और आपने अगर सेल्फ स्टडी पर फोकस किया होगा, आपने Nishant ज्ञान के लेक्चर वीडियोज पर समय दिया होगा, जैसे कि बाल विकास और शिक्षण अधिगम का सिद्धांत, ये सभी चीज़ें हुई ना। अगर आपने पूरे के पूरे हमारे सिद्धांतों के वीडियोज को, पूरे बाल विकास के पी डी पाठक जी के वीडियो, जो बुक की वीडियो मैंने लेक्चर के तौर पे बनाया था, उन चीज़ों को अगर आपने समय से देखा होगा ना, तो आज अगर आप पेपर उठाते होंगे, सीरीज उठाते होंगे, सारे के सारे क्वेश्चन आप कर ले जाते होंगे। ये मैं कोई घमंड में नहीं बोल रहा हूँ, ये चीज़ें बस इस वजह से बोल रहा हूँ क्योंकि आपके लिए क्या ज़रूरी है क्या नहीं ज़रूरी है वो शायद लगभग लगभग लोग जानते हैं, लेकिन बताता कोई नहीं है, क्योंकि उन्हें चाहिए यूट्यूब पर व्यूज़। अगर यूट्यूब पर व्यूज़ नहीं आएंगे तो उनकी दुकान नहीं चलेगी। वो तो यही कहेंगे अगर आप हमारा वीडियो नहीं देखेंगे तो बर्बाद हो जाओगे, है ना। तो सारी चीज़ें होती हैं, दुनिया है, दुनिया गोल है, इसके चक्कर में आपको नहीं पड़ना है। प्रयास करिए बेहतर करने का, हम अपनी तरफ से बेहतर करने का प्रयास कर ही रहे हैं। आप सभी के साथ हमारी शुभकामनाएं हैं, लगातार मेहनत करिए और पढ़ाई जारी कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।